रोयल्टी कार्मी को द्वारा इस्थानी लोगों के साथ मारपीट कर गाड़ी में तोड़ फोड़ की गई इसकी चानकारी इस्थानी ग्रामीनों को लगी तो लोग एकटे होकर पुली स्थाने पहुँच गए आकरुशित लोगों वो ग्रामीनों ने आरोपियों की गिर्फतारी को लेकर सुबह सम्दरी कस्वा बंद करवाया बड़ी संख्या में लोगों ने आरोपियों की गिर्फतारी को लेकर नारे लगाने शुरू कर दिये थाने के बाहर ग्रामीनों ने टेंट लगा कर धरना दे दिया और एक तरफ का रास्ता जाम कर दिया DSP निरस सर्मा मैं पुलीस जापता सम्दरी का स्वा पहुँचे द्हरनार्थियों को समझाने की कोशिस की लेकिन नहीं मानने पर पुलीस ने धरनांथियों पर लाठी चार्ज कर टेंट से खदेड़ा और टेंट को नीचे गिरा कर रास्ता कुलवाया इस दोरान DSP निरस सर्मा वा धरनार्थियों को लेकर वहस बाजी भी सुरू होगी काफी देर बहसबाजी के बाद पुलीश ने लाठी चार्ज कर दिया इसके बाद कुछ यूगकों को पुलीश ने हीरासत में भी लिया है वहीं पुलीश ने मामला सांथ करवाया पुलीश ने लेकर आजाओं भी में भी लिया है इस तरीके से द्रणा पहकारित तरह चबदस्ती मार्केट बंग दराना टायर जलाना और पुलीश के उपर से इस तरह पानी पहकाराइब भी लगाता है लगाता है इस एरी में हम लोग कारवाई भी करते हैं जो भी बिरानमपरी कैमपरेस तरह की चले उनकी विरुथ में भी हम एक्ट मकारवी थे ग्रामीरों के द्वारा डॉयल्टी के ऑफिस में जाकर के हंगावा किया गया है तो पुलीश के तीन बेक्टियों के साथ उन्होंने मार्क पीट करी है कटना बार मेर जिले के संदरी इलाकेगी भूरा राशुड गाउं के पास सुमवार रात की है जिसमें रोयल्टी कार्मी का द्वारा कस्वे के लोगों के साथ मार पीट की गई मामले में थाने के सामने नाय की मांग को लेकर धना देरे लोगों पर पुलीश ने अचानक लाठी चार्ज भी कर दिया लाठी चार्ज के बाद पुलीश के प्रती जन्नाक रोस है